हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। FREEDOM FROM HOSPITAL doctor Darbesh की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे डॉक्टर दरबेश के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हां, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों, मैं डॉक्टर दरबेश आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel freedom from hospital में। दोस्तों, एक चीज याद रखो, अगर आप जीवन में सीधे चलना चाहते हो, दौड़ना चाहते हो, रुकना नहीं चाहते हो, कभी भी बिस्तर पे लेट के बीमार रहना नहीं चाहते हो, तो आप हमारी YouTube channel freedom from hospital को रोजाना देखें और जो बताता हूं उसको अमल करो, अपने यार दोस्त को शेयर करो, सब्सक्राइब करके बेल आइकन बजाओ, जिससे कि नई वीडियो आप तक पहुंच सके। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो दोस्तों खास है, क्योंकि अगर आपके नसों में बार-बार समस्या होती है, आपके जोड़ों में हमेशा तकलीफ रहता है, मांसपेशी आपके सिकोड़ रहे हैं या स्टिफ हो रहे हैं, उसमें ब्लड की सर्कुलेशन अच्छी नहीं हो रही है, एनर्जी की फ्लो अच्छी नहीं हो रही है, ब्लॉकेज हो रही है आपकी एनर्जी, आपका हमेशा खून जो है वो सही ढंग से प्रवाहित यानी सर्कुलेट हो नहीं पा रहा है, तो आपको दोस्तों हजारों तरह के बीमारी आएंगे ही आएंगे, यानी आप हजारों बीमारी के चपेटे में आ जाएंगे। ये जो पर्टिकुलर वीडियो है इसको अच्छे से देखो, समझो, फिर उसके मुताबिक इंप्लीमेंट करो। पहली बात है, चोट लगने या फिर स्ट्रोक हो जाने से नसों तक खून की आपूर्ति ना हो पाने से, या फिर जो सियाटिका नर्व है अगर वो अफेक्टेड होता है या कंप्रेस्ड होता है, उसके साथ-साथ ज़्यादा शराब पीना, कैंसर या इसके इलाज की प्रक्रियाओं के कारण भी हमें रेडिएशन थेरेपी वगैरह दिया जाता है, वो सब के कारण भी, या फिर कोई सर्जरी, विशेष सर्जरी होने के कारण या केमोथेरेपी होने के कारण, शरीर में विटामिन डी थ्री बी ट्वेल्व की कमी होने के कारण या फिर विटामिन बी वन की कमी होने के कारण भी दोस्तों कई बारी हमें नसों में दर्द होना शुरू हो जाता है। अगर किसी को एच आई वी है या पुरानी डायबिटीज़ की बीमारी है, जिसे डायबिटिक न्यूरोपैथी वगैरह कहते हैं, ये सब कारणों से भी दोस्तों नसों में दर्द हो सकता है। अलग-अलग कारण से इंसान प्रभावित हो सकता है। जो लोग खास करके बहुत समय खड़े होके काम करते हैं, स्कूल टीचर्स हैं, जो ट्रैफिक पुलिस होते हैं, ये सबको भी दोस्तों नसों का बहुत ज़्यादा समस्या होता है। तो दोस्तों आप इसको कारगर तरीके से तभी कामयाब हो पाओगे इलाज करने में जब आप इसका मूल कारण दोस्तों समझ पाओगे। एक तो दोस्तों कुछ खान पीन में भी आपको परहेज करना पड़ेगा अगर आपको नसों में दर्द होता है। ACUPRESSURE का पॉइंट बता देता हूं। पॉइंट नंबर एक से लेकर पांच तक, उसके साथ साथ आपका सात नंबर, आठ नंबर, नौ नंबर, पॉइंट नंबर सिक्सटीन और आपका सत्रह नंबर यानी हिप एंड नी जो जॉइंट होता है, इसमें काली मिर्च का प्रयोग मैं कई सारे वीडियो में बताया हूं। यूरिनरी ट्रैक और ब्लैडर को अच्छा रखने के लिए पॉइंट नंबर अट्ठारह, उन्नीस, बीस आपका इंटेस्टाइन को ठीक रख के खाने को अच्छे से पचाने के लिए, और बाईस तेईस जो हो गया आपका गल ब्लैडर और लीवर, इसको भी आप बढ़िया रखना ही पड़ेगा दोस्तों। साथ साथ आपको दोस्तों डायबिटीज को कंट्रोल करने के लिए पच्चीस नंबर, किडनी को बेहतर कार्यक्षम रखने के लिए, शरीर से विषाक्त पदार्थ बाहर निकालने के लिए, आपका डिटॉक्सिफाइड करने के लिए पॉइंट नंबर छब्बीस का इस्तेमाल, पेट में जो गैस बनती है वो सबको सही करने के लिए पॉइंट नंबर सत्ताईस, इसके साथ साथ दोस्तों अट्ठाईस नंबर आप ब्लड प्रेशर को भी कम करना ही पड़ेगा, नॉर्मल रखना पड़ेगा, और उनतीस नंबर जो है आपका नाभि चक्र को दोस्तों ठीक रखेगा। इसके साथ साथ तीस नंबर भी आपको दबाना पड़ेगा जिससे आपका लंग्स अच्छा काम करे। चौंतीस नंबर भी आपको स्टिमुलेट करना पड़ेगा जिससे कि आपका नाक जो नॉस्ट्रल है वो बेहतर काम करे, जिससे कि आप सांस अच्छे से लें, ऑक्सीजन आपके शरीर पे सफिशिएंट जाए। जो छत्तीस नंबर है हार्ट, हार्ट भी अच्छा पंप करना चाहिए, इसलिए छत्तीस नंबर का दोस्तों प्रयोग करनी चाहिए। लास्ट में आप पॉइंट नंबर थर्टी नाइन यानी शरीर में ठंडे का अंश आपका ना रहे, साइनसाइटिस, ब्रोंकाइटिस, आस्थमा, ये सब बीमारी भी आपको ना हो, इसलिए आप पॉइंट नंबर थर्टी नाइन का भी दोस्तों इस्तेमाल करना। पहले जो मैंने आपको पॉइंट बता दिया एक से पांच, इसका मतलब है कि जो ब्रेन है वो आपका शक्तिशाली रहनी चाहिए, ब्रेन में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए, कोई डिफॉर्मिटी नहीं रहनी चाहिए, अच्छा कार्यक्षम रहना चाहिए। जैसे सेरिब्रम है, सेरिब्लम है, पिट्यूटरी ग्लैंड है, पिनियल ग्लैंड है, हेड नर्व, ये पांचों पॉइंट एक से लेके पांच तक है, इसको भी आपको अच्छे से दोस्तों स्टिमुलेट करनी करनी है। और खास करके छह नंबर में आपको आ जाता है थ्रोट, सात नंबर आपका आ जाता है नेक, आठ नंबर आ जाता है थायराइड, नौ नंबर जो है आपका है दोस्तों स्पाइन, सोलह नंबर आपका हो गया लिम्फेटिक सिस्टम। ये सारा चीज को आपको दोस्तों स्टिमुलेट करना ही करना है, जिसके कारण आप अपने आप को बेहतर कार्यक्षम रख पाओगे। और हर एक पॉइंट को दोस्तों बीस बार कम से कम दबाइए और सुबह शाम कम से कम करिए। अगर आपके पास समस्या ज्यादा है और समय है तो आप हर खाना खाने के पहले, ब्रेकफास्ट के पहले, लंच के पहले और डिनर के पहले आप स्टिमुलेट कर सकते हो। पंद्रह पंद्रह मिनट के टोटल हो गया आपका पैंतालीस मिनट आपको समय जाएगा पैर में और हाथ में। ये सारा जो पॉइंट बताया इसका लोकेशन जानने के लिए आपको क्या करना है ना, मेरी जो किताब है my health in my hand, इसको online अमेज़न से दोस्तों मंगानी है।
मंगा के इसको आज रेफरल किताब दोस्तों इस्तेमाल करना। इसलिए मैं कहता हूं हमेशा मेरी बुक रखा करो घर में, जो भी मैं वीडियो बनाऊं, जो भी पॉइंट बता दूं, वो पॉइंट को देख के आप अपनी समस्या का निदान तुरंत कर सको। जिसके घर में भी नहीं है अभी का अभी आप ऑनलाइन अमेज़न से मंगाएं, अदरवाइज हमें व्हाट्सएप करें। इसके साथ साथ दोस्तों स्पेसिफिक जो पॉइंट्स है उसका हमने डिजिटलाइजेशन भी कर दिए हैं, पेन ड्राइव के माध्यम से, DVD के माध्यम से भी आपके घर भेजते हैं। जिसे चाहिए वो भी हमें व्हाट्सएप करें और संपर्क करें, जिससे कि आपके घर में दवाई आना बंद हो, आप बार बार अस्पताल जाना बंद करें। एक जो कहते हैं ना, door knocking of different doctors not the solution. हमेशा अस्पताल का चक्कर लगाते लगाते फिर हम एक तरह के साइकिक हो जाते हैं। साइकोलॉजिकल फैक्टर भी दोस्तों हमारे ऊपर हावी होना शुरू होता है। इसलिए याद रखो, अपना योगा करो, प्राणायाम करो, मॉर्निंग वॉक करो, सांस की क्रिया करते रहो और अलग-अलग फॉर्म में आप एक्सरसाइज करो, जिसके पास जो क्षमता है, जिसके पास जो साधन है, जिसके पास जो फैसिलिटीज है और जहां रहते हो उसके हालात के हिसाब से। क्लैपिंग थेरेपी जो बताता हूं, क्लैपिंग थेरेपी अगर रोजाना करते हो, 10 मिनट की क्लैपिंग थेरेपी इक्विवेलेंट तो आपका कम से कम 3-4 किलोमीटर वॉक के बराबर है दोस्तों। इसलिए क्लैपिंग रोजाना करें, सुबह से 10-15 मिनट, शाम को 5-7 मिनट, और मेडिटेशन जरूर करना चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। अच्छा काम जरूर करते रहें, जीवन को क्रिएटिविटी के साथ लो, कभी भी हार मत मानो। जीवन चलने का नाम है, जीवित हो तो आपको चलना पड़ेगा और चलने के लिए मेरा वीडियो आपको दोस्तों हेल्प करेगा। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।